Welcome to GK facts current में जानेंगे वीडियो के अंदर। देखिए अभी जो है Hurun Global जो 500 की लिस्ट है, 500 जो लिस्ट होती है उसको अभी जारी करा गया है, ठीक है। इस बार इस लिस्ट में कौन सी कंपनी सर्वश्रेष्ठ है उसके ऊपर बात करेंगे, किस बिहाफ पर इस लिस्ट को जारी करा जाता है किसी कंपनी को, क्योंकि आपको पता ही है कंपनियों की लिस्ट होती है, तो जो ये, जो ये लिस्ट निकाली जाती है किस बिहाफ पे निकाली जाती है, यानी कि कौन से पॉइंट को रखकर जो है किसी कंपनी को इसमें प्रथम, सेकंड, थर्ड या लास्ट का स्थान दिया जाता है, वो सब हम इसमें वीडियो में जानने वाले हैं, ठीक है। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, एक दो नंबर का क्वेश्चन है जो कि यहाँ से एग्जाम में आता है, ठीक है। साथ में अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, लेकिन वो टेलीग्राम पर मिलेगा। टेलीग्राम का लिंक की अगर बात करेंगे तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे साथ जुड़ सकते हैं। क्वेश्चन साथ में बहुत सारी नॉलेज जो हम वहाँ पे आपको देते रहते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं और पीडीएफ पा सकते हैं, ठीक है। तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, साथ में फेसबुक इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, एक एक करके पॉइंटों को समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है पूरी विशेषताओं के साथ ये बताया गया है, 2022 की इस बार की ये लिस्ट है। लेकिन इससे पहले अगर हम लोग बात करेंगे तो हम ये करेंगे कि भैया ये जो है इस बार इसमें अगर मैं बात करूं भारत का जो है पांचवा स्थान पर है, यानी कि भारत इस सूची में, इस 500 की सूची में जिसमें ये बताया जा रहा है कि भारत का जो है पांचवा स्थान है, ठीक है। एक तो आपको ये बात याद रखनी है कि भारत इस बार पांचवें स्थान पर आया, यानी कि कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि भारत के अंदर स्टार्टअप जो है वो काफी चालू हो चुका है, ठीक है। दूसरी चीज है कि ये जो ग्लोबल लिस्ट होती है ये होती क्या है, तो देखिए ये जो ग्लोबल लिस्ट होती है इसमें 500 सूची होती है, 500 की 500 कंपनियां इसके अंदर जुड़ी होती है, है ना। और सबसे मूल्यवान और गैर राज्य नियंत्रण कंपनियों का इसमें संकलन होता है, मतलब, मतलब जिन कंपनियों का मूल्य सबसे ज्यादा है विश्व भर में उनको इसमें जोड़ा जाता है, ऐसी 500 कंपनियों को ढूंढा जाता है, ठीक है। अब ये जो रिसर्च इंस्टीट्यूट होता है, ठीक है, हुरन जो रिसर्च इंस्टीट्यूट होता है इसके द्वारा इसे जारी करा जाता है। इस सूची में यह बताया दिया जाता है कि कंपनियों को उनके बाजार पूंजीकरण यानी कि उनका शेयर मार्केट कितना है, वो कितना कैप्चर करते हैं पूरे मार्केट को, उसके बिहाफ पर जो है रैंक किया जाता है, ठीक है ना। और दूसरा इसमें जो होता है मूल्यांकन भी होता है, यानी कि गैर सूचीबद्ध कंपनियां भी के आधार पर भी जो है रैंक किया जाता है। यानी कि कहने का तात्पर्य ये है कि ये जो लिस्ट होती है इसको जारी करने का सिंपल सा एक तरीका होता है कि भैया किसी का भी, किसी भी कंपनी का, चाहे मान लीजिए reliance company है, तो reliance company का ये देखा जाएगा कि इसका बाजार पूंजीकरण कितना है, ठीक है, क्या है, बाजार पूंजीकरण कितना है, या आप ये भी कह सकते हैं कि इसका कैप्चर कितना है, मार्केट के अंदर कितने शेयर चलते हैं कितने नहीं चलते हैं, वो सब चीजों पे बात होती है। क्लियर है। चलिए अब आते हैं इसमें विशेषताएं क्या बताई गई है। तो इस ग्लोबल 500 की सूची के तहत 2022 22 के संस्करण में भारत नौवें स्थान से पांचवें स्थान पर पहुंच गया है। अभी मैंने आपको समझाया था कि भैया इस लिस्ट के अंदर भारत नौवें स्थान से पांचवें स्थान पर पहुंच गया है, ठीक है। हालांकि भारत नौवें स्थान पर था, पांचवें स्थान पर पहुंच गया है। देश में 20 कंपनियां हैं, किसमें? देश के अंदर 20 कंपनियां हैं जिन्हें इस सूची में शामिल किया गया है। इन कंपनियों में, मतलब इन 20 कंपनियों में से 11 मुंबई में, 4 अहमदाबाद में और एक नोएडा में, एक एक जो है वो नोएडा, नई दिल्ली और बेंगलुरु और कोलकाता में स्थित है। ये याद रखिएगा कि भैया भारत का पांचवा स्थान इस बार आया है, पिछले बार नौवां स्थान था, इस बार पांचवा आ गया, 4 स्थान भारत ऊपर आ गया। देश के अंदर 20 कंपनियों को चूज करा गया, 20 कंपनियों को रखा गया है। इस सूची के अंदर बताया गया है कि 20 कंपनियों में से 11 ऐसी कंपनियां हैं जो मुंबई के अंदर काम कर रही हैं, 4 अहमदाबाद में है और एक एक कंपनी नोएडा, दिल्ली, बेंगलोर, कोलकाता में स्थित है। अगर इनके पैसों की बात करें, वैल्यूएशन की बात करेंगे तो 202 बिलियन डॉलर के साथ रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी है, यानी कि सबसे बढ़िया कंपनी और सबसे कमाने कमाने वाली कंपनी अगर कोई है तो वो रिलायंस इंडस्ट्रीज है, ठीक है, जिसका करीबन 202 बिलियन डॉलर का टर्नओवर है। इसके बाद टाटा कंसल्टेंट सर्विसेज है, ठीक है, उसके बाद जो है एक सौ, इनका जो है करीबन 139 बिलियन का वैल्यू वैल्यूएशन है। और फिर है HDFC bank जिसके पास 97 बिलियन डॉलर का वैल्यूएशन है, यानी कि कमाई है, ठीक है ना। तो सबसे ज्यादा कौन है? रिलायंस इंडस्ट्रीज है, ये याद रखिएगा। दूसरा कौन है? फिर टाटा है। तीसरा कौन है? HDFC bank है, ठीक है। रिलायंस इंडस्ट्रीज और टाटा, अगर इसकी बात करेंगे, रिलायंस इंडस्ट्रीज और टाटा जो है ये 34वें और 65वें स्थान पर है। सूची में शीर्ष 100 में शामिल होने वाली केवल दो भारतीय कंपनियां ही इस बार रखी गई हैं, ठीक है ना। तो ये पूरे जो चार पॉइंट है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत पता होने चाहिए, ठीक है। पहला पॉइंट ये है कि भैया भारत का नौवें से पांचवा स्थान आ गया। दूसरा, भारत की 20 कंपनियां जोड़ी गई हैं जिसमें से 11 मुंबई में कार्य कर रही हैं, 4 अहमदाबाद में, एक एक नोएडा, दिल्ली, बेंगलुरु और ये कोलकाता में है। बात करें वैल्यूएशन वैल्यू की, तो वैल्यू की अगर बात करेंगे तो 202 बिलियन डॉलर का वैल्यू है रिलायंस का, एक सौ उनतालीस बिलियन डॉलर का वैल्यू है टाटा का, 97 बिलियन डॉलर का है वैल्यू, जो वैल्यू है वो है HDFC bank का। क्लियर हो गई बात। दूसरा, रिलायंस इंडस्ट्रीज और टाटा जो है वो एकमात्र ऐसी कंपनी है जो चौंतीसवें और पैंसठवें पे, यानी कि अगर सौ शीर्ष सौ कंपनियों में भारत की हुरुन रिसर्च hurun global सूची में कौन सी कंपनी शामिल हुई है तो आपको रिलायंस और टाटा का नाम याद रखना है कि ये सौ में हुई है। साथ में इनका स्थान याद रखिएगा चौंतीसवां और पैंसठवां, ठीक है बच्चा। चलिए आगे बात करते हैं, अब थोड़ा विश्व की तरफ आ जाते हैं, मतलब थोड़ा बाहर निकलते हैं। 260 कंपनियों के साथ इस सूची में अमेरिकी कंपनियां शीर्ष प्रदर्शन करता है। जाहिर सी बात है भाई, बड़ी बड़ी कंपनियां अमेरिका में कार्य कर रही हैं, तो 260 कंपनियों के साथ ही अमेरिका सबसे ऊपर है। इस सूची में बताया गया है कि 35 कंपनियों के साथ चीन दूसरे स्थान पर है, सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला देश है। इसके बाद जापान और यूनाइटेड किंगडम है, यानी कि यूके की कंपनियां हैं। भारत और कनाडा पांचवें स्थान पर आ गए हैं। इन दोनों देशों में से प्रत्येक की सूची में 20 कंपनियां हैं। इन्होंने फ्रांस और जर्मन को पीछे छोड़ दिया है, मतलब फ्रांस और जर्मन भी उतनी कंपनियां नहीं है जितनी अब हमारे यहाँ पर हो गई है। न्यूयॉर्क में 31 कंपनियों के बेस है न्यूयॉर्क के अंदर, और इसे हुर, हुरन जो है ग्लोबल 500 के शीर्ष शहरों में शीर्ष प्रदर्शनकर्ता बनता है। टोक्यो सोलहवां, लंदन पंद्रहवां, दूसरे और तीसरे स्थान पर है। पेरिस चौथे स्थान पर है, उसके बाद मुंबई का नंबर है। ठीक है, अगर हम लोग देश के अंदर भी बात करेंगे तो इस तरीके की सूची इसमें दी गई है। क्लियर है बच्चा? तो याद रखिएगा विश्व के अंदर अमेरिका की टोटल 260 कंपनियां हैं जो कि अमेरिका सर्वश्रेष्ठ बनता है इस मामले में। उसके बाद चाइना बनता है, उसके बाद जो है जापान और यूके का नंबर है। फिर आते हैं हम लोग यानी कि भारतीय, भारत आता है, फिर कनाडा आता है। ठीक है, उसके बाद अदर कंपनियां आती है, अदर कंट्रीज आती हैं। ठीक है, वो आपको याद रखना नहीं है क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं बनता है। क्लियर है बच्चा? तो ये एक छोटा सा टॉपिक था लेकिन काफी इंपॉर्टेंट था। I hope इस पूरी सूची को समझ गए होंगे कि पूरी सूची क्या है। वीडियो पसंद आई हो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। ठीक है, और सुबह की अगर वोकेबलरी नहीं देखी हो तो उसे जरूर देख लीजिएगा, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है गाइस आपके। ठीक है, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys. Video को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys.